राम लल्ला की भूमी आयोध्या जहाँ पर राम मंदिर को लेकर काफी समय से विबाद चल रहा था लेकिन अब राम मंदिर के निर्मान कार्य को सौगात मिल गई है जिसके बनने का सभी को इंतजार भी है इसके लिए 12,000 खंबे की ड्रोइंग भी तयार की गई थी हाला की मंदिर का निर्मान 2023 तक पूरा होना था लेकिन राम मंदिर के नीचे से कुछ ऐसा निकला है जिसे देख सभी के होश उड़ गए क्या मिला राम मंदिर के नीचे ऐसा कि सरकार समेट सभी लोग रह गए दंग अखिर कौन सा है वो राज जो अब खुलने लगा है अखिर क्या निकला मंदिर के नीचे से ये जानने के लिए वीडियो को आन तक जरूर देखिएगा दोस्तों आपको बता दे कि आयोध्या में राम मंदिर निर्मान को लेकर कई कार्य चल रहे है लेकिन इस निर्मान कार्य के चलते एक ऐसा रास खुला है जिसे देख सभी हैरान रह गए दरसल जब मंदिर को लेकर निर्मान कार्य चल रहा था तो अचानक से मंदिर के नीचे से सरयू नदी की धारा निकल गई जिसे देख सभी लोग चोग गए उन्हें समझ नहीं आ रहा था कि सता पर खुदाई के दोरान अचानक से नदी की धार कैसे निकल गई सरयू नदी की धारा निकलने के कारण काम उसी वक्त रोग दिया गया और कमेटी के साथ बैठक की गई वही सुत्रों के अनुसार कमेटी ने मंदिर के नीचे सरयू नदी के निकलने से बताया कि इससे निर्मान कारिय में बाधा सकती है और मंदिर को बनाने के लिए जो मॉडल तयार किया गया था वो सरयू नदी के मिलने से सही नहीं है परन्तु आगे बढ़ने से पहले यदि आप हमारे चानल पर नए है तो चानल को सब्सक्रेब आवश्य करें और नीचे दिये बेल आइकन को दबाना न भूले ताकि हमारे नए अपडेट्स आपको मिलते रहे दोस्तों आपको बता दे कि राम मंदिर के नीचे से सरयू नदी तो जरूर मिली है लेकिन इससे मंदिर के निर्माण में मुश्किले आ सकती है साथ ही राम मंदिर के निर्माण में कुछ और भी राज सामने आये है दरसल सरयू नदी के मिलने से पहले मंदिर की नीव जिन खंबो पर टिकमी थी उनकी टेस्टिंग के लिए 1200 खंबो को 125 फीट नीचे डाला गया और फिर 30 दिन तक इन्हें ऐसे ही रहने दिया गया इसके बाद इन खंबो पर 700 टन का वजन डाला गया साथ ही भुकम के जटके भी दिये गए लेकिन भुकम के जटके देते ही कुछ ऐसा हुआ कि सभी के पेरो तलिस जमीन खिसक गई हुआ कुछ ऐसा कि सभी खंबे अपनी जगह से हिल गए और कुछ टेड़े भी हो गए ये देख सभी की चिंताय बढ़ गई दोस्तो हैरानी की बात तो ये है कि राम मंदिर को लेकर धीरे धीरे कई खुला से हो रहे है लिकिन सबसे बड़ा रहस्य था मंदिर के नीचे मिलने वाली सरयुनदी का दोस्तो क्या राम मंदिर तय के लिए मौडल के अनुसार बन पाएगा? क्या दो हजार तेज तक मंदिर बन कर तयार हो जाएगा? ये तो वक्त ही बताएगा परन्तु सरयुनदी का मंदिर के नीचे मिलना कोई चमतकार है या कुदरत का करिश्मा? ये तो कोई नहीं जानता लेकिन कुछ लोग इसे भगवान का ही चमतकार मान रहे है अगर आप भी राम भक्त है तो कमेंट बॉक्स में जैश्री राम अवश्य लिखेगा अगर आपके आस पास ये आपके साथ कोई इसी घटनंग घटी थूई है जो किसे चमतकार है तो